जबूचे साइसे तो यह हम बात करेंगे इंफलेशन इंडेक्स यानि मुत रश्पेती सूचकांग जो होते हैं उनके बारे में जैसे आपका हौल सेल प्राइज इंडेक्स डबलो पी आई आई कंजूमर प्राइज इंडेक्स C.P.I. इनके बारे में तो एक ये एक सोट वीडियो है क्योंकि आपका टाइम बहुत इंपोटेंट है तो चलिए शुरू करते हैं चेनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना थोक मूल्य सूचकांक होल सेल प्राइस इंडेक्स एक मूल्य सूचकांक है जो कुछ चुनी ही वस्तू के सामोहिक ओसत मूल बनाती है अपनी वो थोक मूल्य सूचकांक के आधार पर बनाती है भारत जैसे तेसो में इसको बेज रखते है होल सेल प्राइस इंडेक्स को और इसी आधार पर अपनी नितिया तयार करती है अगर यह भड़ रहा है इसके अनुसार इंफलेशन भड़ रही है तो नितिया अपनी महंगाई के अनुसर बनाएगी और इसमें गिराव अटा रही है तो अपना उसी साफ से इसमें केवल वस्तुवे सामिल होती है सेवा सामिल नहीं होती इसका जो आधार वर्स है वो 2011-12 है इसका मतलब यह होता है कि हम जो अपनी इन्फलेशन की तुलना करते हैं महंगाई की वो इस आधार वर्स के आधार पर करेंगी यानि कि अगर 2011-12 में कोई चीज 10 रुपे की थी और अब वो 2020 में 12 रुपे की हो जाती है तो इसका मतलब उसमें 20% की इन्फलेशन आई है तो आप समझ गए होंगे कि आधार वर्स का क्या मतलब है 2011-12 का 2011-12 से तुलना करते हैं कुल वस्तू की संक्या इसमें है 697 में और भारांस के आधार पर इसमें जो सबसे आधा बेटेज है वो है वी निर्मित उत्पाद ये आपको याद रहना चाहिए ये जीके के लिए बहुत इंपोटेंट होता है इसमें वी निर्मित उत्पाद का सबसे जाद अवेटेज है उसके बाद प्रात्मिक वस्त हुए और फिर उसके बाद इधन थोक मूले सूचकांग की घरना हर अपते होती है ये ध्यान रखना कि इसकी घरना हर अपते पर होती है जबकि CPI Consumer Price Index में ऐसा नहीं है अब बात करते हैं भोकता मूले सूचकांग त तो सीधा हम पर पढ़ता है अगर इसमें महंगाई बढ़ती है तो उसका असर यानि की सीधा एक आम आदमी पर पढ़ता है क्योंकि ये घरेलो भोकताओ द्वारा खरीदे जाने वाले समान पर बढ़ने वाली महंगाई है तो घरेलो भोकताओ द्वारा खरीदे गए समान एवं सेवाओ के ओसत मूल्यों को मापने वाला एक सूचकांग है वो भोकता मूल्य सूचकांग की गढ़ना वस्तु एवं सेवाओ के एक मानक समू के ओसत मूल्य गढ़ना करके की जाती है अब इसमें ध्यान लखने वाली बात यह है कि होल डबलू पी आई जो था उसमें त और इसकी गणणा मासिक आधार पर होती है यानि कि हर महिने होती है जब कि डबलू सूचकांग भी होते हैं CPI IW यह आपका ओदोगिक मजदूरों से संबंदित inflation रहती है CPI AL यह agriculture लेवर्ज होती हो से संबंदित और CPI RL यानि कि यह जो rural इलाके हैं उनसे संबंदित आपकी inflation रहती है तो यह वीडियो यहीं समापत होती है आई होप आप WPI और CPI दोनों समझ गए होंगे और इनके बीच का difference भी समझ गए होंगे अगर पेपर में कोई question बनता है आपके exam में तो वो इनी बीच में से बन सकता है नहीं तो current affairs से कोई link होगा लेकर बेसिक है तो वो यहीं से होगा तो अब यह आपका हो चुका है अगर आपको confusion है तो आप कमेंट करकर पूछ सकते हैं वीडियो लाइक करें और चैनल के सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद